हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? फिर से एक बार स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में career Bhai में। दोस्तों आज बात कर रहे हैं कि एक computer operator ki salary कितनी होनी चाहिए। तो दोस्तों बाकायदा आपको एक जॉब सर्चिंग वेबसाइट के ऊपर मैं लेके चलूँगा और वहाँ पर दिखाऊंगा कि एक computer operator को कितनी सैलरी ऑफर की जा रही है। साथ ही साथ हम लोकेशन को भी चेंज करके देखेंगे ताकि हमें पता चल सके कि लोकेशन वाइज सैलरी में कुछ तब्दीली आती है या नहीं। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको computer operator से रिलेटेड और वीडियोस देखने हैं तो आप ऊपर आई बटन पे भी क्लिक कर सकते हैं। मैंने उनके ऊपर भी वीडियोस बना करके रखे हैं, जैसे कि आ, इनकी जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होती हैं, इनके लिए कौन से स्किल्स रिक्वायर्ड होते हैं वगैरह। तो आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके उनको भी देख सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आप ऐसा ही नया नया कंटेंट देख सकें। तो चलिए सीधा चलते हैं मेरे मोबाइल स्क्रीन के ऊपर।
तो ये देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर computer operator job जो है वो दिल्ली के अंदर सर्च कर लिए हैं। आप यहाँ पर अलग अलग रिक्रूटमेंट्स भी देख सकते हैं। ये देखिए office assistant and computer operator उन्नीस हज़ार रुपये देने के लिए ये लोग तैयार हैं। ये देखिए computer operator male candidate only चाहिए इनको। यहाँ पर दस हज़ार से पंद्रह हज़ार की सैलरी देने के लिए तैयार हैं। ये again data entry operator cum office assistant चाहिए इनको। ये यहाँ पर आप देख सकते हैं। और एक computer operator दस हज़ार रुपये से लेकर के बीस हज़ार रुपये तक की सैलरी है। ये देखिए computer operator अगेन तीन लाख बीस हज़ार रुपये से लेकर के चार लाख तीस हज़ार रुपये पर ईयर देने के लिए तैयार हैं। यानी कि तकरीबन यहाँ पर तीस या पच्चीस तीस हज़ार रुपये के बीच में यहाँ पर सैलरी जो है वो मिल सकती है। ये देखिए computer operator बारह हज़ार रुपये से लेकर के पंद्रह हज़ार रुपये तक की सैलरी ऑफ़र की गई है। ये कंप्यूटर ऑपरेटर्स अगेन पंद्रह से बीस हज़ार। ये accounts assistant cum computer operator है, बीस हज़ार की सैलरी है। ये देखिए कंप्यूटर ऑपरेटर्स एक लाख दस हज़ार रुपये से लेकर के एक लाख बीस हज़ार रुपये तक की सैलरी जो है वो यहाँ पर ऑफ़र की गई है, यानी कि तकरीबन दस हज़ार रुपये पर मंथ। ये देखिए स्टेनो कम computer operator पंद्रह हज़ार से पच्चीस हज़ार रुपये तक की सैलरी है। और ये देखिए रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, डाटा एंट्री के तीन साल का वर्क एक्सपीरियंस चाहिए और टोटल वर्क एक्सपीरियंस पाँच साल का यहाँ पर होना ही चाहिए। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इनको स्टेनो कम computer operator चाहिए। यहाँ पर पंद्रह हज़ार से लेकर के पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ की सैलरी ऑफ़र की गई है। और रिक्वायरमेंट्स आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर डाटा एंट्री की तीन साल की रिक्वायरमेंट है और टोटल पाँच साल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी आपको पच्चीस हज़ार तक की सैलरी जो है वो ऑफ़र की जा रही है। ये देखिए डीटीपी computer operator पाँच हज़ार रुपये से लेकर के छः हज़ार रुपये पर वीक देने के लिए ये लोग तैयार हैं। अगर इस हिसाब से हम आ, इसका कैलकुलेशन करें तो यहाँ पर आपको हाईएस्ट अगर भी आप देखें तो पाँच हज़ार के हिसाब से आपको बीस हज़ार रुपये पर मंथ मिल सकते हैं। और यही अगर छः हज़ार के हिसाब से आप करने जाएँ तो आपको यहाँ पर चौबीस हज़ार रुपये तक की सैलरी जो है वो मिल सकती है। यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं Computer Operator की और एक है, दस हज़ार से तेरह हज़ार तक की सैलरी है। ये देखिए Computer Operator नौ हज़ार से ग्यारह हज़ार। ये देखिए कंप्यूटर डाटा एंट्री ऑपरेटर तेईस हज़ार रुपये तक की सैलरी। ये Computer Operator अगेन पंद्रह से बीस हज़ार तक की सैलरी। तो ये दिल्ली के अंदर के हो गए। अब हम थोड़ा सा इसकी लोकेशन को चेंज करके देखते हैं, कहीं और चलते हैं। अब यहाँ से हम इसको लेके चलते हैं नोएडा में। ये देखिए, ये Computer Operator मेल दस हज़ार से पंद्रह हज़ार तक की सैलरी है। ये Computer Operator अगेन दस से बीस हज़ार, ये Computer Operator पंद्रह से बीस हज़ार। ये देखिए, ये बारह से पंद्रह, ये देखिए बारह से बाईस, ये दस से पंद्रह, ये अगेन दस से तेरह, दस से पंद्रह, फिर से एक बार। और भी अगर आप देखना चाहें तो ये देखिए कैशियर एंड Computer Operator है। तीन लाख बीस हज़ार रुपये से लेकर के सात लाख पचास हज़ार रुपये पर ईयर देने के लिए तैयार हैं। तो अब ये खैर कैशियर के लिए है या Computer Operator के लिए है, ये तो इन्होंने क्लियरली नहीं लिखा है। यहाँ पर कैशियर एंड Computer Operator लिखा है, इसका मतलब कैशियर के ऊपर ही कंप्यूटर ऑपरेशन का ज़िम्मेदारी है या नहीं है, ये इन्होंने खैर यहाँ पर लिखा नहीं है। फिर भी हम पर मंथ सैलरी जो है वो यहाँ पर ढूँढने की कोशिश करते हैं। तो ये जो हाईएस्ट लिखा गया है सात लाख पचास हज़ार रुपये पर ईयर, इसके हिसाब से यहाँ पर sixty two thousand five hundred rupees जो है वो सैलरी यहाँ पर मिल सकती है। तो सिक्सटी टू फाइव हंड्रेड ये हाईएस्ट सैलरी यहाँ पर हमने अब तक की देखी है। अब और देखते हैं। तो फ़िलहाल नोएडा के अंदर इतने ही जॉब्स हैं Computer Operator के लिए। तो हम यहाँ से पंजाब चलते हैं, अमृतसर। ये देखिए Computer Operator बीस हज़ार तक की सैलरी है। Computer operator and back office executive तीन लाख चालीस हज़ार रुपये से लेकर के पाँच लाख साठ हज़ार रुपये पर ईयर देने के लिए ये लोग तैयार हैं। ये देखिए Computer Operator सात हज़ार से पंद्रह हज़ार तक की सैलरी है। ये देखिए कैशियर एंड Computer Operator तीन लाख सत्तर हज़ार रुपये से लेकर के सात लाख बीस हज़ार रुपये तक की सैलरी यहाँ पर मिल सकती है। यानी कि करीब करीब अगर देखा जाए तो फिफ्टी एट सिक्सटी थाउजेंड तक की सैलरी जो है वो यहाँ पर मैक्सिमम आपको मिल सकती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं computer operator and back office again तीन लाख साठ हज़ार से लेकर के सात लाख बीस हज़ार, शायद वो उसी कंपनी की फिर से आ गई है। ये देखिए female computer operator cum office assistant छः हज़ार से आठ हज़ार रुपये पर मंथ देने के लिए ये लोग तैयार हैं। तो फ़िलहाल अमृतसर के अंदर इतने ही हैं। तो अब इसको हम लेके चलते हैं चंडीगढ़। ये देखिए कैशियर एंड Computer Operator तीन चालीस से लेकर के सात चालीस तक की सैलरी है पर ईयर।
देखिए तीन लाख साठ हज़ार पर ईयर, ये आठ हज़ार से पंद्रह हज़ार पर मंथ। ये देखिए Computer Operator आठ हज़ार से लेकर के अठारह हज़ार तक की सैलरी है और आप यहाँ पर इनके रिक्वायरमेंट्स भी देख सकते हैं। ये अगेन Computer Operator सात से दस, ये Computer Operator एग्जीक्यूटिव फीमेल चाहिए इनको, दस हज़ार से पच्चीस हज़ार देने के लिए तैयार हैं। यहाँ पर देखिए नौ हज़ार से इक्कीस हज़ार तक की सैलरी है। देखिए computer operator and back office तीन लाख तीस हज़ार रुपये से लेकर के सात लाख तीस हज़ार रुपये तक की सैलरी है। ये देखिए Computer Operator एक्सेल एक्सपर्ट चाहिए इनको, ग्यारह हज़ार से पंद्रह हज़ार तक की सैलरी देने के लिए ये लोग तैयार हैं। और आखिर में भी आप देख सकते हैं data entry operator, computer operator एक लाख बीस हज़ार से लेकर के ढाई लाख रुपए पर ईयर देने के लिए तैयार हैं। तो यहाँ से हम इसको लेके चलते हैं गुजरात की ओर, अहमदाबाद। देखिए Computer Operator आठ से दस हज़ार की सैलरी ऑफ़र की गई है। ये computer operator cum office assistant male and female चाहिए, बारह हज़ार से बीस हज़ार देने के लिए तैयार है। ये देखिए computer operator cum customer support सत्रह हज़ार तक की सैलरी है। देखिए account assistant cum computer operator पंद्रह हज़ार तक की सैलरी। ये Computer Operator दस से पंद्रह हज़ार की सैलरी। और यहाँ पर Computer Operator से रिलेटेड कम दिख रहे हैं वैसे, कोई बात नहीं। यहाँ से हम चलते हैं भोपाल की ओर, मध्य प्रदेश। ये देखिए computer operator cum office assistant चाहिए इनको और पाँच हज़ार रुपये तक की सैलरी दी जा रही है और ये अब तक की देखी गई सबसे लोएस्ट सैलरी है। ये देखिए Computer Operator टाइपिस्ट चाहिए, पंद्रह हज़ार की सैलरी। ये कंप्यूटर ऑपरेटर्स एक लाख अस्सी हज़ार से लेकर के तीन लाख दस हज़ार रुपये तक की सैलरी ऑफ़र की गई है। ये Computer Operator एंड कैशियर की डेढ़ लाख रुपए से लेकर के पाँच लाख पचास हज़ार रुपये पर ईयर देने के लिए तैयार हैं। ये देखिए computer operator cum office assistant चार से छः हज़ार रुपये पर मंथ। तो अब तक हमने पाँच हज़ार की सबसे लोएस्ट देखी थी, अब ये उससे भी लोएस्ट है, चार हज़ार रुपये सबसे लोएस्ट हमने जो है वो सैलरी अब तक की देखी है। तो फ़िलहाल भोपाल के अंदर इतने ही जॉब हैं। तो अब आप देख सकते हैं कि जो लोएस्ट सैलरी हमने देखी है वो भी यहीं पर भोपाल में ही देखी है, जो कि है चार हज़ार रुपये। और जो हाईएस्ट सैलरी हमने देखी थी जो कि थी बासठ हज़ार रुपये। तो आप इसका एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा वाइड इसकी रेंज है। तो चार हज़ार कहाँ और बासठ हज़ार कहाँ, बहुत बड़ा इसमें डिफरेंस आता है। लेकिन जो नॉर्मल कंपनियां हैं जो हमने देखी उनकी रेंज तकरीबन यहाँ पर दस हज़ार रुपये से लेकर के तीस हज़ार रुपये तक की जाती है। तो इसके बीच में, इस बैंड के बीच में जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा कंपनियां हमने देखी हैं जो कि इसी बैंड में यहाँ पर सैलरी जो है वो ऑफ़र कर रही है। तो अगर आप रेफरेंस के लिए चाहते हैं तो दस हज़ार रुपये से लेकर के तीस हज़ार रुपये तक की सैलरी आपको मिल सकती है, ऐसा हम सेफली कह सकते हैं। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।